हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Nexa XL6 Zeta model की। क्या इसमें Features मिलेंगे, क्या इसके Price रहने वाले हैं, इसी वीडियो के अंदर आपको पता लगेगा। आप वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले फ्रंट लुक की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम लुक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और लाइट प्रोफाइल भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर मिलता है सुजुकी का लोगो और क्रोम ग्रिल और इसमें एडजस्टेबल हेडलाइट है, एलईडी हेडलाइट और यहाँ पर फॉग लैंप मिल जाते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ अच्छी यहाँ पर देखने को हमें मिलती है। डुअल टोन में पूरा बम्पर फ्रंट देखने को मिल जाएगा। इसका ग्राउंड क्लियरेंस लगभग 180 एमएम का देखने को मिलता है, तो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। लाइटों में इंडिकेटर भी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और इसके सबसे पहले बॉनेट को ओपन कर लेते हैं और इंजन की प्रोफाइल मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ से बॉनेट ओपन होता है और अभी मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। और इसका जो ये पूरा देख रहे हैं फ्रंट में, ये आप, आप मैं खोल के दिखाता हूँ एक मिनट। तो ये कुछ इस टाइप से फ्रंट में देखने को मिलेगा पूरा इंजन। और इंजन इसके अंदर के फिफ्टीन सी स्मार्ट हाइब्रिड चौदह सौ बासठ सी सी वाला इंजन मिलता है, जो कि चार सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर लगा हुआ मिलता है। ये सारी प्रोफाइल इंजन की कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। काफ़ी भारी भरकम इंजन देखने को मिल जाता है। इसके बॉनेट को बंद कर देते हैं और हम थोड़ा सा साइड से देखेंगे कि हमें और क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। यहाँ पर क्रोम मिल जाता है, क्रोम हैंडल और कीलेस एंट्री के साथ में मिलता है। यहाँ पर आपको, अ, रियर व्यू मिरर पर इंडिकेटर मिल जाता है और यहाँ पर मिल जाते हैं वाइपर। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर, अ, जो है ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी अच्छा है सिल्वर के साथ में, तो ये काफ़ी अच्छा प्रीमियम लुक देता है। और यहाँ पर 16 इंच के टायर साइज़ आपको व्हील साइज़ मिल जाता है। और ये कुछ इस टाइप से एसेसरी आपको लगी हुई अलग से मिलेगी, सीएनजी में यह आती है। ब्लैक का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। और फ्रंट में आपको ये डिस्क ब्रेक देखने को मिलेंगे। गेट को ओपन करते हैं कीलेस एंट्री के साथ में, और गेट भी यहाँ पर कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। ब्लैक और डिफरेंट कलर में काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर चारों विंडो पावर का ऑप्शन है और ये, अ, इलेक्ट्रिक फोल्ड वाले रियर व्यू मिल जाते हैं। रियर व्यू मिरर को सेट भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी गेट पर। यहाँ पर अगर सीट प्रोफाइल की बात करें, हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, आगे पीछे भी कर सकते हैं। फ्यूल टैंक को ओपन करने का ये ऑप्शन मिलता है। नीचे की साइड में तीन पैंडल मिल जाते हैं। ये सारी प्रोफाइल कुछ ऐसी है। यहाँ से फ्यूल को चेंज किया जा सकता है। यहीं पर मिल जाता है इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन, एसी वेंट मिल जाता है। ये कुछ क्लस्टर इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। मीटर, इसमें टच मीटर मिल जाता है। ग्लव कंपार्टमेंट ठीक ठाक है। और इसमें जब गेट ओपन होते हैं तो वो चीज़ भी यहाँ पर दिखाता है। और डुअल टोन में पूरा डैशबोर्ड लगभग आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी अच्छा लुक है। और यहीं पर आपको जैसे कि लो फ्यूल वार्निंग लाइट का भी ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा सिस्टम मिलता है। ये टच स्क्रीन सिस्टम है।
और इंटरटेनमेंट के नाम पर टच स्क्रीन सिस्टम सेवन इंच का Android Auto Apple car play वाला यहाँ पर मिल जाता है। और यहाँ पर स्टेयरिंग पर सुजुकी का लोगो है। म्यूजिक सिस्टम को कंट्रोल इधर से किया जाता है, क्रूज कंट्रोल इधर मिल जाता है, वॉइस कमांड का ऑप्शन इधर मिल जाएगा। कॉल को रिसीव कर सकते हैं, काट सकते हैं, एडजस्टेबल स्टेयरिंग है, तो ये भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा। इधर से चारों इंडिकेटर को एक साथ जलाया जा सकता है और एसी हीटर को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और इसमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है, बारह वोल्ट का चार्जर का सॉकेट मिल जाता है और यहाँ से यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कप होल्डर मिल जाते हैं जो चिल्ड हो जाते हैं, तो ये कुछ इस टाइप से है। यहाँ पर गियर लीवर आपको देखने को मिलेगा और पीछे की साइड में हैंड ब्रेक, यहाँ पर सीट बेल्ट को कनेक्ट कर सकते हैं और आर्म रेस्ट काफ़ी ठीक ठाक हैं और कुछ स्पेस मिलता है इसमें आर्म रेस्ट के अंदर। ऊपर की साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आप अपना गोगल रख सकते हैं, चश्मा रख सकते हैं, कुछ और चीज़ भी रख सकते हैं और यहाँ से लाइटों को जला सकते हैं। अगर यहाँ से देखें तो कुछ इस टाइप से डे नाइट वाला मिरर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। सनवाइज़र मिल जाते हैं, वैनिटी मिरर मिल जाता है इस पर और यहाँ पर पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल मिल जाते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है। यहाँ से एसी वेंट का सिस्टम मिलता है पीछे की साइड में, तो ये सारी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है। अब हम दूसरी तरफ देखेंगे कि हमें वहाँ पर क्या-क्या चीज़ मिलती हैं, क्या-क्या Features मिलते हैं। एक-एक Features अभी आपको पता लग जाएगा, मैं यहीं पर बताता चलूँगा। तो ये गेट को कर लेते हैं ओपन, यहाँ पर भी कीलेस एंट्री का सिस्टम है और यहाँ से गेट को ओपन करते हैं, लॉक कर लेते हैं। पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर है, पकड़ कर बंद करते हैं। कुछ स्पेस बोतल होल्डर स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर एयर बैग मिल जाता है, एसी वेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पर जो है ग्लव बॉक्स मिल जाता है। तो ये सारी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है। सीट को आप आगे पीछे बहुत आसानी से कर सकते हैं और ये सारी सीट प्रोफाइल ऐसी है। एडजस्टेबल हेड रेस्ट है, सीट बेल्ट का ऑप्शन मिलता है, सीट बेल्ट का ऑप्शन सभी सीटों पर देखने को यहाँ पर मिलेगा और ये काफ़ी अच्छा है। यहाँ से बिल्कुल स्मूथ आगे पीछे हो जाती है, तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल यहाँ पर देखने को मिलती है। अब यहाँ पर देखें बैक डोर को, तो यहाँ पर बैक डोर में भी सेम ही चीज़ मिलती है। पावर विंडो का ऑप्शन मिल जाता है, कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पर दो सीटें आपको सेकंड रो में देखने के लिए मिलेंगी। काफ़ी अच्छा है और इन सीटों में आर्मरेस्ट भी देखने को मिल जाएगा। मुझे काफ़ी अच्छा लगा। सीट बेल्ट का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। इसको फोल्ड कर देते हैं और तब भी आगे जा सकते हैं या सेकंड रो है तब भी थर्ड रो पर आप जा सकते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से यहाँ पर देखने को मिलती है और मैं अंदर बैठ के भी देखूंगा अभी कि यहाँ पर क्या स्पेस मिलता है। यहाँ पर जो है काफ़ी ठीक स्पेस मुझे देखने को मिलता है, काफ़ी कंफर्ट है। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो कुछ इस टाइप से मिल जाता है लेग रूम। तो ये सारी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी है, काफ़ी इसमें आपको अंतर मिलता है, काफ़ी बीच में जगह मिल जाती है तो आराम से बैठ सकते हैं। यहाँ पर एसी बेंट मिल जाते हैं, चार एसी बेंट मिलते हैं और ये कुछ इस टाइप से प्रोफाइल देखने को मिलेगी। अगर सेफ्टी फीचर की बात करें तो ABS system, brake assist, central lock, power door lock, child safety door lock, anti thief alarm, चार एयरबैग मिलते हैं और इसमें सीट बेल्ट वार्निंग, एडजस्टेबल सीटें हैं, इंजन चेक वार्निंग और crush sensor, electronic stable control, speed alert और हिल असिस्ट जैसे सिस्टम ही इस कार के अंदर मिलेंगे और ईबीडी का सिस्टम भी मिलता है। पीछे की प्रोफाइल कुछ ऐसी है, यहाँ पर लाइट भी मिल जाती है, तो ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ से हम एक बार नीचे उतरते हैं और फिर मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, तो ये सारी प्रोफाइल इस टाइप से आपको देखने को मिल जाएगी। और जो थर्ड रो की सीट है वो यहाँ पर फोल्ड कर रखी हैं, इनको आप जो है सेट कर सकते हैं, तो ये कुछ इस टाइप से सेट हो जाती हैं, तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल यहाँ पर देखने को मिलती है। पीछे की साइड में कप होल्डर भी मिल जाते हैं, यहाँ पर चार्जर का ऑप्शन मिल जाता है, कप होल्डर, सीट बेल्ट और हैंडल मिल जाते हैं पकड़ कर बैठने के लिए। तो ये सारी प्रोफाइल काफ़ी अच्छी मुझे तो लगी। यहाँ पर देखेंगे तो फ्यूल टैंक 45 लीटर का मिल जाता है, सीएनजी टैंक भी इस कार के अंदर मिल जाता है, तो ये काफ़ी अच्छा है। और माइलेज डिपेंड करता है आपके चलाने के ऊपर, आप किस तरीके से चला रहे हैं। पीछे वाले जो व्हील आपको देख रहे हैं इसके अंदर ड्रम ब्रेक मिलेंगे, लाइटें कुछ इस प्रकार से एलईडी लाइट मिलती हैं बैक, तो काफ़ी अच्छा है। ऊपर रूफ रेल मिल जाते हैं और यहाँ पर इंटीग्रेटेड एंटीना मिल जाता है और यहाँ पर सीएनजी लिखा हुआ है। पीछे वाला जो पूरा मिरर है इस पर आपको वाइपर डिफॉगर का ऑप्शन भी मिल जाता है। सुजुकी का लोगो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर कुछ इस टाइप से पूरी प्रोफाइल देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं और ये आप देख रहे हैं तो और काफ़ी बड़ा बूट स्पेस इस कार के अंदर बन जाता है, लेकिन ज़्यादा बड़ा नहीं बनता है। लेकिन एक कहते हैं ना कि भाई तीन रो में इसमें सीट मिलती हैं, तो उस हिसाब से ठीक मिल जाता है। और जो थर्ड वाली रो है उसको डाउन करेंगे तो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस बन जाता है। यहाँ पर पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं और ये देखें तो रिफ्लेक्टर और डुअल टोन में बैक बम्पर, नीचे की साइड में स्टपनी का टायर, ये सारी प्रोफाइल इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगी। मुझे तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल इस कार की लगी, आप बता सकते हैं कि आपको ये कैसी लगी, तो मेरे हिसाब से ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे मैं अंदर से भी एक बार दिखा देता हूँ। और इस कार के अंदर जैसे कि पावर विंडो मिलती हैं फ्रंट में और रियर में, तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और इसमें जैसे कि बात करें इसकी लेंथ की, तो चौवालीस सौ पैंतालीस एम एम लेंथ है, वीड है सत्रह सौ पिछहत्तर एम एम और हाइट है सत्रह सौ पचपन एम एम। तो ये प्रोफाइल ऐसी है। और यहाँ पर देखते हैं तो मैंने बैठ के आपको दिखा दिया, तो ये इतना स्पेस इस कार के अंदर मिल जाता है। अब सबसे मेन चीज़ बात करते हैं इसके Price की, क्या Price क्या रहने वाले हैं। ये है जेटा मॉडल और इसकी एक्स शोरूम कीमत ग्यारह लाख छप्पन हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। और वहीं पर ऑन रोड कीमत आपको तेरह लाख अड़तीस हज़ार रुपये के समथिंग देखने को मिलेगी। अगर फ्रंट लुक की एक बार फिर से बात करें तो काफ़ी प्रीमियम लुक में यहाँ पर फ्रंट लुक आपको देखने को मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।